नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि ऑपरेशन गंगा क्या है, भारत सरकार Ukraine के अंदर जो भारतीय फंसे हुए हैं उनको कैसे निकाल रही है, अब तक कितने भारतीयों को निकाला जा चुका है और कितने भारतीय फंसे हुए हैं, भारत सरकार के सामने क्या-क्या चुनौतियां आ रही हैं कि भारतीयों को बाहर से निकालने में उनको प्रॉब्लम हो रही है, उन सबको हम देखने वाले हैं। साथ ही साथ जो भारतीय वहां पर फंसे हुए हैं Ukraine के अंदर, जैसे उनके द्वारा वीडियोज भेजी जा रही हैं या वीडियोज जो वायरल हो रही हैं जिसके अंदर दिखाया गया है कि Ukraine की जो सेना है वो भारतीयों को, भारतीय या जो इंडियन स्टूडेंट है उनके ऊपर मार पिटाई कर रही है, उनको मार रही है, उनको शेल्टर प्रोवाइड नहीं कर रही, उनको फूड नहीं प्रोवाइड कर रही। ये काफ़ी ज़्यादा वायरल हो भी रही हैं वीडियोज़। खैर चलिए शुरू करते हैं। देखिए हाल ही में क्या किया है कि भारत सरकार ने ऑपरेशन गंगा ये प्रोजेक्ट शुरू किया है, जिसके तहत क्या है कि भारतीयों को निकाला जाएगा। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारी जो एयरलाइंस है उन्होंने ज्वाइन किया है ऑपरेशन गंगा को। इंडिगो, स्पाइसजेट, एयर इंडिया, इन सब ने जो है ऑपरेशन गंगा को ज्वाइन किया है, हेल्प किया, हेल्प करने के लिए कि हम जो है जाएंगे और वहां से भारतीय नागरिकों को निकालेंगे। साथ ही साथ Ukraine के अंदर जैसे आप लोगों को पता है कि रूस के बाद रूस ने जैसे ही वहां पर अटैक कर दिया तब तब से वहां पर तनाव बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। काफ़ी ज़्यादा जो परिस्थिति है या फिर जो सिचुएशन है वो गंभीर होती जा रही है। यहाँ पर गवर्नमेंट ने क्या किया, एक ट्विटर हैंडल जो है वो लॉन्च किया है। उस ट्विटर हैंडल का नाम है ओपी गंगा, जिसके अंदर बताया जा रहा है कि कैसे आप हेल्पलाइन की, मतलब हेल्पलाइन प्रोवाइड की गई है कि आप नियर एम्बेसी में जाएं, वहां पर आप हेल्पलाइन के द्वारा जो है वो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और वहां से आपको इवैक्यूएट करवाया जा सकता है। आपको बताना, अभी थोड़ी देर में बताऊंगा मैप की सहायता से कि Ukraine के अंदर से भारतीयों को नहीं निकाला जा रहा, जो Ukraine के बाहर जो बॉर्डर है, नज़दीक जो बॉर्डर है, वहां पर वो दूसरे देश में जा रहे हैं तो दूसरे देशों से जो है वो भारतीय नागरिकों को निकाला जा रहा है, यानी वहां से इवैक्यूएट किया जा रहा है। अभी आपको मैप के थ्रू भी इन सब चीजों को मैं समझाने वाला हूं। अब ऑपरेशन गंगा के बारे में अगर बात करें तो देखिए Ukraine में अभी जैसे बताया गया था कि बीस हजार भारतीय फंसे हुए थे और एयर इंडिया की तीन उड़ान नहीं, तीन नहीं कह सकते कि छह उड़ान हो चुकी हैं और हर उड़ान के अंदर लगभग ढाई सौ यात्रियों को बिठाने की कैपेसिटी है और अब तक इतने जो है भारतीय वापस आ चुके हैं। और ये जो भारतीय जो निकासी है, ये जो उड़ानें हैं कहाँ कहाँ से लेके आ रहे हैं भारतीयों को, रोमानिया से, हंगरी से, पड़ोसी देशों से संचालित हो रही है। भारत सरकार द्वारा रोमानिया, हंगरी, पोलैंड, स्लोवाकिया इन सीमाओं में फंसे भारतीयों को निकालने की सुविधा प्रदान की जा रही है। फिर से बता दूं कि भारत सरकार अंदर से नहीं प्रोवाइड करवा पा रही कोई भी सहायता, जो बाहर की, यहाँ पर ये देखिए आप देखेंगे ना, ये Ukraine का मैप हो गया, तो यहाँ पर पोलैंड हो गया, तो यहाँ पर जितने भी जो भारतीय थे वो नजदीक नजदीक यहाँ पर बॉर्डर के नजदीक थे तो वो पोलैंड में चले गए। पोलैंड से क्या कर रही है भारतीय सरकार जो है यहाँ से इवैक्यूएट कर रही है भारतीयों को। साथ साथ स्लोवाकिया से, हंगरी से, रोमानिया से, माल्डोवा से, यहाँ पर सब देशों से बात कर ली गई है भारत सरकार ने। और यहाँ पर चार मंत्री भी जो हैं अभी आपको दिखाऊंगा कि कौन से चार मंत्री हैं जो यहाँ पर लगाए गए हैं ताकि यहाँ से भारतीयों को अच्छे से निकाला जा सके, यहाँ पर इवैक्यूएट किया जा सके। लेकिन अब बात करें, देखिए यहाँ पर अंदर खार्किव, ये जो एक आप यहाँ पर एरिया देख रहे हैं, यहाँ पर भी भारतीय फंसे हुए हैं। अब सोचिए ये जो यहाँ पर भारतीय फंसे हुए हैं वो कैसे यहाँ तक जा पाएगा, या फिर यहाँ तक इस माल्डोवा जो सबसे नज़दीक जो देश पड़ेगा वो कैसे इतनी दूर वो पार कर पाएगा, क्योंकि वहाँ पर इमरजेंसी लगी हुई है। और जैसा बर्ताव किया जा रहा है Ukrainian आर्मी के द्वारा भारतीयों के प्रति, उनको मारा जा रहा है या फिर उनको शेल्टर या फिर फूड प्रोवाइड नहीं करवाया जा रहा। और जैसे कह रहे हैं कि रात को इतनी ज़्यादा ठंड हो जाती है कि वहाँ पर बर्दाश्त नहीं की जा सकती, माइनस थ्री तक टेम्परेचर पहुँच जाता है, तो वहाँ पर शेल्टर प्रोवाइड ना कराना तो कितनी ज़्यादा एक दर्दनाक स्थिति बनती जा रही है। तो खार्किव के अंदर जैसे कि यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा चर्चा में ये रह रहा है कि Ukraine जो है यहाँ से केमिकल वेपन यूज़ कर रहा है और उसने रशिया के लगभग 5300 सैनिकों को मार डाला है, काफ़ी ज़्यादा नुकसान कर दिया है। और उधर रशिया जो है यहाँ पर Ukraine के ऊपर दबाव बना रहे हैं कि वो न्यूक्लियर वेपन का यूज़ करेगा, और Ukraine के पास कोई भी न्यूक्लियर वेपन नहीं है, उसके पास केमिकल वेपन है। वो एक अलग कहानी है कि Ukraine के पास कोई भी न्यूक्लियर वेपन क्यों नहीं है। क्लियर। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर रशिया के द्वारा कितना कब्जा कर लिया गया है Ukraine के द्वारा, ये जितना रेड रेडी एरिया दिखेगा तो यहाँ पर रशिया के द्वारा Ukraine के ऊपर कब्जा कर लिया गया है। क्रीमिया के ऊपर ऑलरेडी रशिया ने 2014 के अंदर जनमत संग्रह के द्वारा यहाँ क्या किया था, कब्जा कर लिया था। साथ ही साथ अब यहाँ पे देखें तो यहाँ पर यहाँ से जो है वो सेना बढ़ रही है, काफ़ी ज़्यादा गोलाबारी हो रही है। तो खार्किव के ऊपर काफ़ी ज़्यादा हंगामा क्रिएट हुआ हुआ है। यहाँ से भारतीय भी निकलने हैं, काफ़ी सारे भारतीय यहाँ पर फंसे हुए हैं। तो ये सिचुएशन जो है काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है इस सिचुएशन में। क्लियर। अब यहाँ पर देखें कि जो भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने एक हाई लेवल की मीटिंग बनाई थी जिसके अंदर चार मिनिस्टर्स को Evacuation के लिए मतलब कि वो साथ भेजेंगे उनको। उनके अंदर कौन कौन हो गए, देखिए हर हरदीप पुरी जी हो गए, ज्योतिरादित्य सिंधिया हो गए, किरण रिजिजू हो गए, वी के सिंह हो गए। तो यहाँ पर इनको क्या क्या दिया गया है, अलग अलग देश दे दिया गया। जैसे ज्योतिरादित्य सिंधिया जो जी हैं वो क्या करेंगे, वो रोमानिया और मालदोवा के यहाँ पर इस चीज़ को संभालेंगे, इनको इस चीज़ का चार्ज दिया गया इन दो देशों का। किरण रिजिजू जी को यहाँ पर स्लोवाकिया का चार्ज दिया गया है, हरदीप पुरी जी को यहाँ पर हंगरी का चार्ज दिया गया है, वी के सिंह जी को यहाँ पर पोलैंड का चार्ज दिया गया है। तो यहाँ पर ये अलग अलग देश जो हैं वो यहाँ पर मंत्रियों को दे दिए गए हैं। देखिए जब एक हाई अथॉरिटी जाती है तो बहुत अच्छे से Evacuation किया जा सकता है, तो इसलिए यहाँ पर चार मंत्रियों को नियुक्त कर दिया गया है ताकि भारतीयों को वहां से जितने भी नज़दीक के जो देश हैं अच्छे से इवैक्यूएट करवाया जा सके। क्लियर। अब इसके अलावा Operation Ganga के बारे में बात करें, देखिए यहाँ पर आपके सामने ये हंगरी, पोलैंड, रोमानिया, स्लोवाकिया, यहाँ पर अलग अलग हेल्पलाइन दी गई हैं, व्हाट्सएप, ईमेल सब हेल्पलाइन यहाँ पर प्रोवाइड करवाई गई हैं। और इसके अलावा जैसे कि वीडियोस जैसे वायरल हो रही है, मारा जा रहा है इंडियन स्टूडेंट्स को, या फिर कहें कि उनको शेल्टर प्रोवाइड नहीं करवाया जा रही, रहने की सुविधा प्रोवाइड नहीं करवाई जा रही यूक्रेनियन के द्वारा ही।
या फिर कहें कि उनको फूड प्रोवाइड नहीं करवाया जा रहा। काफ़ी ज़्यादा एक दर्दनाक स्थिति बनती जा रही है। तो ये सब चीज़ें जैसे कि रूस ने जैसे हमला कर दिया था, यहाँ पर सिचुएशन और ज़्यादा गंभीर हो रही है। वार्तालाप हुआ था रूस और Ukraine के बीच में, लेकिन वो कह सकते हैं कि बेलारूस, बेलारूस के अंदर जहाँ पर ये वार्तालाप हुआ था, एक तरीके से मीडिया रिपोर्ट के अकॉर्डिंग वो कहीं से भी आ, उसके अंदर कुछ भी निकल के नहीं आया सामने, व्यर्थ गई है ऐसा बताया जा रहा है। मीडिया हाउसेज ने ये बात बोली है, कोई भी ऑफिशियल जानकारी अभी तक नहीं बताई है जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ। क्लियर यहाँ पर ये हो गया अपने सामने ऑपरेशन गंगा, जिसके तहत भारतीयों को निकाला जा रहा है बाकी के मतलब कि जो Ukraine में फंसे हुए हैं वहां से लोगों को। अब क्या भारत सरकार ने इससे पहले कोई ऑपरेशन चलाए हैं जिसके तहत भारतीयों को निकाला गया हो अलग अलग देशों से? बेशक एक बार थोड़ा बहुत हम उनके बारे में भी जान लेते हैं, जैसे कि वंदे Vande Bharat 2020 और Operation Samudra Setu 2020, ये जो दोनों मिशन चलाए गए थे वो कोरोना वायरस के दौरान जो भारतीय दूसरे देशों में फंसे रह गए थे उनको लाया गया था भारत के अंदर। जैसे Vande Bharat मिशन था जिसके अंदर आप देखेंगे कि पूरे विश्व के अंदर फ्लाइट्स बंद कर दी गई थी। अब यहाँ पर जितने भी भारतीय फंसे हुए थे उनको जब भारत वापस लाया गया था तो काफ़ी चरणों के अंदर भारत वापस लाया गया था। तो 30 अप्रैल 2021 तक लगभग 60 लाख भारतीयों को वापस लाया गया था एयर के द्वारा। ये हो गया एयर। ये आप देखेंगे Operation Samudra Setu, यानी यहाँ पर बाय वाटर के द्वारा यहाँ पर भारतीयों को लाया गया था। तो ये जो था 3992 जो भारतीयों को समुद्र के रास्ते से लाया गया था अपने देश में। अब यहाँ पर बात करें कि इस नौसेना के अभियान के अंदर जो जहाज जो शामिल थी, एक थी जलाश लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक होगी, एक ऐरावत होगी, शार्दुल होगी, मगर होगी, इन सब ने इस ऑपरेशन में भाग लिया था। और ये ऑपरेशन लगभग 55 दिन तक चला था, समुद्र वाले की बात कर रहा हूं मैं। और यहां पर बात करें कि जो समुद्र द्वारा इसमें यात्रा की गई थी वो 23,000 किलोमीटर से तक की यात्रा इसमें शामिल है। काफी ज्यादा एक ऑपरेशन, बहुत बड़ा ऑपरेशन इसको कह सकते हैं कि हम। अब ब्रेसलेस के अंदर निकासी की गई थी, यानी Evacuation किया गया था ब्रेसलेस के अंदर 2016 में। देखिए बेल्जियम में क्या था, बेल्जियम में एक जगह थी जेवेंटम, जेवेंटम में है एक ब्रेसलेस, ब्रेसलेस यानी हवाई अड्डा है वहां पर, ब्रेसलेस हवाई अड्डा, एक तो ये एक जगह होगी। और एक अंदर ब्रुसेल्स में मालबीक मेट्रो, मेट्रो स्टेशन पर जहां पर आतंकवादी हमला हो गया था, यहां पर भारतीयों को निकालने के लिए जेट एयरवेज की फ्लाइट से दो अट्ठाईस तो क्रू मेंबर हो गए, उनको मिलाकर 242 भारतीयों को वापस भारत लाया गया था ब्रेसलेस के Evacuation में 2016 के दौरान। और इसके अलावा Operation Raahat चलाया गया था 2015 में, जिसमें क्या था, यमन के अंदर जब संकट आया था, जहां वहां पर भारत ने अपनी सेना को भेजकर Operation Raahat चलाया गया था। वहां पर जैसे 41 देशों से, मतलब यमन से, जहां पर 41 देशों के अलग अलग जो नागरिक थे, जिसमें 960 विदेशी नागरिक थे जो अलग अलग 41 देशों से थे, और अपने देश के यानी भारत के 4640 नागरिक थे, 4640 जो नागरिक थे, यानी टोटल 5600 लोगों को भारत यहाँ पर वापस ले गया, लेकर आया था भारत के अंदर। और ये जो काम किया गया था भारत सरकार के द्वारा, हवा मार्ग हो गया यानी वायु मार्ग और समुद्र मार्ग, इन दोनों को यूज किया गया था भारतीयों को निकालने के लिए, या फिर कहें कि कुल टोटल जनसंख्या को यहाँ से निकालने के लिए जितने भी नागरिक हैं 5600 लोगों को। क्लियर।
इसके अलावा Operation Maitri 2015 में चलाया गया था कि जब 2015 में नेपाल में भूकंप आया था, उसके तहत बचाव और राहत अभियान चलाने के लिए Operation Maitri का संचालन भारत सरकार द्वारा भारतीय आर्म्ड फोर्स के द्वारा किया गया था। और यहाँ पर लगभग 5188 लोगों को निकाला गया था, भारतीय लोगों को निकाला गया था। इसके अलावा सात सौ पिचासी विदेशी पर्यटक थे, जिनको मतलब ये कह सकते हैं कि ये जो लोग थे वो यूएस, यूके, रशिया, जर्मनी इन देशों से आए हुए थे, इनको भी भारत सरकार ने मतलब यहाँ पर बचाया था। एक ऑपरेशन सुरक्षित घर वापसी 2011 भी है, जिसके तहत क्या था कि भारत सरकार ने 26 फरवरी 2011 को लीबिया के अंदर जब सिविल वॉर स्टार्ट हो गया था, वहां पर भारतीय फंस गए थे, तो यहां पर यह ऑपरेशन चलाया गया था, ऑपरेशन सुरक्षित घर वापसी 2011 में। और इसके तहत 15,400 नागरिकों को बचाया गया था। और ये भी जो एक तरीके से कह सकते हैं कि नौसेना और एयर इंडिया दोनों के द्वारा समुद्र और वायु मार्ग इन दोनों का यूज किया गया था भारतीय नागरिकों को बचाने के लिए। इसके अलावा अगर और बात करें तो देखिए Operation Sukoon हो गया, 2006 में इसको चलाया गया था, जहां पर इजराइल और लेबनान के बीच में युद्ध चल रहा था। उस वक्त भारत में जो, जो भारतीय फंस गए थे, यहाँ पर उनको बचाने के लिए Operation Sukoon जो है वो यहाँ पर चालू किया गया था। क्लियर, जिसके तहत क्या था, आज की डेट में उसको बेरूत सी लिफ्ट के नाम से जाना जाता है। अब यहाँ पर क्या था कि एक आपने मूवी का नाम सुना होगा डंक्रिक। डंक्रिक एक तरीके से ये भी एक निकासी प्रोग्राम था और जो कह सकते हैं कि बाय वाटर के थ्रू किया गया था डंक्रिक, और ये सबसे बड़ा था। और इसके बाद सबसे बड़ा नौसैनिक बचाव था हमारे देश का Operation Sukoon, जिसके तहत भारतीयों को बचाया गया था। टास्क फोर्स ने 19 जुलाई से लेकर 1 अगस्त 2006 के बीच यहाँ पर कह सकते हैं कि नेपाल के, श्रीलंका के नागरिकों सहित 2280 लोगों को यहाँ से निकाला था। कुवैत एयरलिफ्ट होगी यहाँ पर 1990 के अंदर। वर्ष 1990 में जब 700 टैंक और 1 लाख से अधिक इराकी सेना कुवैत पर जब हमला कर दिया था, तब वहाँ के जो शाही शाही और अति विशिष्ट जो या वीवीआईपी कह सकते हैं कि वो सऊदी अरब भाग गए थे ये लोग, और यहाँ की आम जनता को जीवन जोखिम में डाल दिया था। तो यहाँ पर जो लोग थे कुवैत के अंदर फंसे रह गए थे, एक लाख से एक लाख सत्तर हजार, इससे भी ज़्यादा जो थे वो भारतीय फंसे रह गए थे। यहाँ पर भारत ने इन लोगों को निकालने के लिए कुवैत एयरलिफ्ट ये प्रोग्राम चलाया था। एक लाख सत्तर, एक लाख सत्तर हज़ार लोगों को जो भारतीय थे इनको भारत सरकार ने निकाला था और वापस घर लेकर आए थे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होगी। करंट इशू भी मैंने या फिर करंट जो सिचुएशन है वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया है कि वार्ता हुई बेफि मतलब कह सकते हैं कि सफल नहीं हुई, उसके अंदर जैसे मीडिया हाउसेज ने बता रहे हैं, और इधर यहाँ पर संकट बढ़ता ही जा रहा है। रूस ने सोचा था कि 2 या 3 दिन के अंदर ये सब चीज़ें खत्म कर देंगे, लेकिन अभी भी ये युद्ध खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। बहुत सारे देशों ने Ukraine को काफ़ी ज़्यादा हेल्प के लिए मतलब कहा है कि हम आपको हेल्प प्रोवाइड कराएंगे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ हथियार वो प्रोवाइड करा रहे हैं, हथियार वो प्रोवाइड करवा रहे हैं, लेकिन कोई भी मानव या फिर कहें कि कोई सैनिक नहीं भेज रहे हैं। अब हथियार पता नहीं वो अपने आप चलेंगे, शायद ऑटोमेटिक वो प्रोवाइड करा रहे हैं कि रख दो वो अपने आप चलते रहेंगे, ऐसा शायद वो प्रोवाइड कराएंगे। उधर अमेरिका ने भी कह दिया कि भैया हम भी नहीं आएंगे और आपको पैसे पकड़ा देंगे कि लड़ लो जितना लड़ना हो। तो यहाँ कोई भी एक तरीके से डायरेक्ट हेल्प नहीं दी जा रही, हथियार प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, पैसा प्रोवाइड करवाया जा रहा है। तो ये सिचुएशन है, काफ़ी ज़्यादा गंभीर सिचुएशन है। रूस ने, रूस के भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है। क्या कहा जा रहा है कि जैसे 5300 सैनिक जो हैं वो रूस के भी मारे जा चुके हैं। तो ये भी काफ़ी बड़ा एक संख्या यहाँ पर सामने निकल के आ रही है। तो उम्मीद करता हूँ कि सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। तो अगर ये समझ में आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, क्योंकि काफ़ी सारी अपडेटेड न्यूज़ जो है यहाँ पर आप लोगों को मिलती रहेंगी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for.